हेलो दोस्तों नमस्कार। ट्रेन डिवाइडिंग मतलब चलती हुई गाड़ी दो पार्ट में डिवाइड होने को बोलते हैं ट्रेन डिवाइडिंग। और जब ट्रेन डिवाइड हो जाती है तब उस समय लोको पायलट क्या करता है, उसका क्या कर्तव्य है, क्या ड्यूटीज़ है। तो सबसे पहले फ्लैशर लाइट को ऑन करेगा, गार्ड का ध्यान आकर्षित करने के लिए क्या लंबी छोटी लंबी छोटी लगातार सीटी बजाएगा जब तक कि गार्ड ध्यान नहीं देता है, और गार्ड का सिग्नल एक्सचेंज की तरफ उसका ध्यान रहेगा कि गार्ड कोई सिग्नल एक्सचेंज कर रहा है नहीं कर रहा है। ओके, अगर ये तब कब तक चलाता रहेगा अगले वाले हिस्से को जब तक कि पिछले वाला पिछले वाला हिस्सा अपना रुक नहीं जाता। अगर पिछले वाला हिस्सा नहीं रुकेगा ना तब तक वो आगे गाड़ी चलाता रहेगा। लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपको कोई सिग्नल मिला आगे और वो रोक सिग्नल है और वो ऑन स्थिति में मिला तो उसका पालन करना है, आपको रुकना ही है। आया समझ में? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लोको पायलट कभी भी अगर आगे आपको सिग्नल ऑन में मिल गया है तो वो आगे नहीं जाएगा। ये लोको पायलट के ड्यूटीज़ हो गया। दूसरा आता है अपने पास गार्ड, जो महत्वपूर्ण होता है, गार्ड की क्या ड्यूटीज़ रहेगी। देखो गार्ड, गार्ड सबसे पहले ब्रेक यान में रहेगा तो अपने हैंड ब्रेक बांधेगा। दूसरा, अगर उसको पता चल गया तो दिन में हरी झंडी को ऊपर नीचे करके लोको पायलट को बताएगा। दूसरा, रात में रात होए तो सफ़ेद बत्ती को ऊपर नीचे करके बताएगा। जब लोको पायलट को पता चलता है तो वो लंबी छोटी लंबी छोटी सीटी बजाएगा और गाड़ी को रोकने का प्रयास करेगा, फ्लैशर लाइट ऑन करेगा। ओके, तीसरा होता है अगर आपके पास बैंकिंग इंजन है, अगर बैंकिंग यानी पीछे बैंकर लगा हुआ है जो धक्का दे रहा है, उसको पता चलता है तो क्या करेगा कि पिछले हिस्से को रोकने का प्रयास करेगा, लंबी छोटी लंबी छोटी सीटी बजाएगा और आगे वाले लोको पायलट का ध्यान आकर्षित करेगा और तब तक बजाता रहेगा जब तक कि अगला हिस्सा रुकना चाहता है और या वो अपने पिछले वाले हिस्से को रोक ना ले। ओके, अब इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये तो ये हो गया। अगर अपने को गेट मैन है, कोई गेट मैन को देखता है भाई यार गाड़ी तो पार्ट में है, पार्ट में चल रही है, तो वो क्या करेगा, वो भी वही दिन में हरी झंडी को ऊपर नीचे करेगा, रात में सफ़ेद बत्ती को ऊपर नीचे करेगा। और अगर पीछे वाले हिस्से को आने में टाइम है, पीछे वाले हिस्से को, ओके, तो 10-10 मीटर के अंतराल पर तीन पटाखे लगाएगा। ओके, ये काम किसका रहेगा, गेटमैन का। गेटमैन का काम और स्टेशन मास्टर का काम सेम रहता है। ये भी दिन में हरी झंडी ऊपर नीचे करेगा और रात में सफ़ेद बत्ती ऊपर नीचे करेगा और 10-10 मीटर के अंतराल पर तीन पटाखे लगाएगा अगर पीछे वाले हिस्से को आने में लेट है। ये तो हो गया कि जब अपना ये हो, लेकिन जब अपना पार्ट जो है ये आगे वाला हिस्सा और ये पीछे वाला हिस्सा ये रुक गए, रुकने पर क्या करना पड़ेगा अपने को, रुकने पे क्या करेगा गार्ड, आगे भी और पीछे भी सामान्य बचाव करेगा। जनरल रूल है six point zero three one A के अनुसार, सब्सिडरी रूल के अनुसार। ओके, और अगर अपना पीछे वाला कोई हिस्सा है और पीछे वाले हिस्से में क्या है, दस वाहन या ये चार पहिए वाले हैं तो नहीं जोड़े जाएंगे, या या तो पांच वाहन या किसे आठ पहिए वाले वाहन हो तो भी नहीं जोड़ा जाएगा। लेकिन अगर पीछे बैंकर लगा हुआ है तो जोड़ा जाएगा। कैसे जोड़ा जाता है? सिंपल सा जोड़ने का तरीका क्या होता है कि ये भाई ये वाला हिस्सा मेरे को जोड़ना है, तो क्या करेगा, यहाँ पे गार्ड और जो असिस्टेंट लोको पायलट खड़ा रहेंगे और उसको बोलेंगे कि पीछे लीजिए, तो ये दोनों वापिस कपलिंग होगी और कपलिंग होने के बाद ये सारी की सारी रिपोर्ट किसको बताएगा, जो भी डिप्टी एस एस है, उसके एल आई है, एल पी सी, सबको बताएंगे और गाड़ी सामान्य रूल के हिसाब से संचालित होगी। इस तरह से आप समझ सकते हो कि गाड़ी अगर डिवाइड हो गई, उसमें सबसे मेन इंपॉर्टेंट क्या चीज़ है कि अपना का अगर रोक सिग्नल ऑन स्थिति में मिला है तो उसको कैसे पार करेंगे, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। अगर आप इसका ये स्क्रीनशॉट ले लोगे तो आपको हमेशा याद रहेगा कि अगर गार्ड आपका ट्रेन पार्ट हो गया है, लोड पार्ट हो गया तो किस तरह से आप वर्किंग करोगे। धन्यवाद दोस्तों।